पहले हम वीडियो बनाते थे कि किस तरह की पोड़क्ट को आपको पर्चेस करना है बट अब हम वीडियो बनाएंगे वह कौन सी पोड़क्ट है जिसको आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है शुरुबात करेंगे आज की अमारी इस वीडियो से जहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे परड़क्ट्स कुछ ऐसे गैजेट्स जो की आपको बिलकुल भी नहीं लेना है हाला कि यह product most selling product है बढ़ इस वीडियो में आपको detail में बताऊंगा कि क्यों आपको इन products को नहीं लेना है शुरुबात करेंगे हमारी इस वीडियो से मेरा नाम है सुभम अगरवाल और आप देख रहे हैं Cyber Baba YouTube Channel ओकी गाईज तो इस लिस्ट में हमारे जो सबसे first product आता है वह आता है Airpods जियां यहां पर आप देख सकते हैं हमारे पास यह Airpods है बट यह एक first copy Airpods है बात करेंगे अगर हम इसके price की तो करीब 200 से 300 रुपए की बीच में आप इस product को online purchase कर सकते हैं हलाकि यह बिलकुल डिक्टो कॉपी है Airpods से और जो Airpods का price है वह करीब 14,900 रुपए अगर आप किसी भी marketplace पर जाकर सर्च करते हैं Airpods तो यहां पर आप देखेंगे कि कुछ इस तरह से आपको Airpods देखने मिल जाते हैं जो की 500-300 रुपए की range के बीच में है हलाकि कुछ सेलर ने 700-800 रुपए में भी sale कर रहे हैं बट seriously अगर मैं discuss करूँ इन Airpods पर तो बहुती ज़्यादा कचरा है मतलब अगर आप इनको purchase कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ आप इना पैसा waste कर रहे हैं इनका जो battery backup है वह करीब 30-40 minute 30-40 minute तक आप इन Airpods को regular use कर सकते हैं lens wise भी बहुती ज़्यादा वड़े हैं और quality की अगर हम बात करें तो इनमें आपको बिल्बकुल भी quality नहीं मिलती है charging case के याँपर जो quality है वह इतनी ज़्यादा lose है कि अगर 15-20 बार आप इन Airpods को charging पर लगाते और निकालते हैं तो जो socket है वह खराब हो जाता है और एक और यहाँपर जो drawback है वह हैं इनकी keys अगर आप इने on करते हैं तो कई दोरान यह connect होते हैं कई दोरान यह connect नहीं भी होते हैं कई बार single connect होता है कई बार दोनों साथ में connect ही नहीं होते तो pairing की यहाँपर भी बहुत समस्या है तो suggest करूँगा अगर आप इनको लेनी का सूच रहे हैं तो आप बिल्कुल भी इन Airpods को purchase ना करें इससे अच्छा है कि आप buy adoption की तरफ जाएं 200-300 रुपए में आपको बहुत ही बहतरी बायड यारिफोन भी मिलेंगे बढ़ेंगे हम अपने next product की तरफ जो कि यह GoPro camera जिया Amazon या फर flip card पर अगर हम बात करें इसके price की तो करी 500-600 रुपए के बीच में आपको एक camera देखने मिल जाता है बट यह camera नहोकार सिर्फ और सिर्फ एक 100 piece है जिया यहाँ पर आप जो भी इसकी specification देखेंगे टोटल रॉंग है अगर हम इसकी recording की clarity या फर quality की बात करें तो अगर आपका distance 10 feet भी है तो यहाँ पर आपको बिलकुल भी clarity नहीं दिखती बहुत ज़्यादा blur camera है यह सिर्फ और सिर्फ इसकी लिए GoPro camera सही है अजरबाइस अगर आप चाहें कि आप इससे block suit करें या फिर अगर आप चाहें कि आप इससे recording के दोरान use करें तो आप अपना पैसा based कर रहे हैं इससे कहीं अच्छा है कि आप अपने blocks को mobile से ही suit करें यहाँ पर जो waterproof case भी है अगर आप इसे पानी के इंदर डालते हैं तो पूरे camera में पानी वरजाता है तो यह सरफ case waterproof नाम मात्र का है कोई भी यहाँ पर आपको waterproof features नहीं मिलता है तो मैं आपको बिल्कुल भी suggest नहीं करूँगा कि आप कभी इस cam को purchase करें बढ़ेंगे वीडियो के हम next product की तरफ चो कि है एक spypan यहाँ 200 से 2500 रोपे, maximum से maximum 300 रोपे में आपको spypan camera देखने में जाता है बात करें अगर हम इसकी quality की तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी quality देखने नहीं मिलती है हलकि आपकी जो images होगी अगर हम वीडियो को skip भी करें तो आपको images में भी बिल्कुल भी quality देखने नहीं मिलेगी quality से मेरा मतलब यह होता है कि सामने वाले product को आप पहचानी नहीं सकते कि अपने किस picture को click किया है तो यह camera भी सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र का ही है आपके पैसे total waste जा रहे हैं बिल्कुल भी सेज़ेस्ट नहीं करूँगा कि आप इस camera को purchase करें बढ़ेंगे हम इस video के next product की तरफ चो कि यह एक charging cable यह सिर्फ और सिर्फ एक charging cable नहीं है यह एक light charging cable है अब आपने भी देखा होगो कि बहुत सारे marketplace पर आपको यह light charging cable देखने में जाती है बट इसका जो सबसे बड़ा draw bag है वह यह है कि आपका जो charging time है वह वड़ जाता है यहाँ पर आपको दौनों ही side light देखने में जाती है इस charging cable में जो कि देखने में बहुत ज्यादा अच्छी लगती है आपको यह cable बहुत ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि यहाँ पर आपको आरजी भी light देखने में जाती है बट जब आप इस से mobile को charge करेंगे तो यहाँ पर आपको charging का time होगा वह बहुत ज़्यादा increase हो जाएगा क्योंकि light के कारण proper तरीके से current pass होता नहीं है जिससे आपका mobile बहुत ज़्यादा slow charge होता है तो यह एक cable का drawback है इससे अच्छा है कि आप normal किसी heavy cable को purchase करें ताकि आप mobile को अच्छे से charge कर सकें क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपना पैसा waste करेंगे बढ़ेंगे वीडियो के हम next और last product की तरब चोकि है magnet wireless earphone जिया most selling earphone है अगर आप offline market में चेक करेंगे या फिर online market में सबसे ज़्यादा विकने वाला earphone है बड़ actual में इसका जो fact है वह कुछ अलग है इस earphone का बैटरी वेक अफ है वह करीफ एक गंटे एक गंटे आप इस earphone को regular use कर सकते हैं अगर आप लंबे समय तक इसे use करते हैं हलाकि 20-30 मिट तक भी अगर आप इसे regular use करते हैं तो आपके कानों में बहुती ज़्यादा दिक्कत होती बहुती ज़्यादा pain होता है क्योंकि यहाँ पर hard pop का use किया गया है किसी भी प्रकार के यहाँ पर आपको waste या फर sound की quality यहाँ पर नहीं मिलती है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपको loud sound सुनने में जाता है तो मैं आपको बिल्कुल भी suggest नहीं करूंगा कि इन products को आप purchase करें हलाकि बहुती ज़्यादा sale होते हैं हर जगए आपको यह products देखने मिलेंगे बड़ एक्शल मिन की जो quality है वह बहुती ज़्यादा बेकार है इस कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं एक नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए hashtag cyberbaba